हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है रीत डिज़ाइंस में। तो आज की इस Video में मैं आपको कुर्ती के बैक नेक में Zip Attach करना बताऊंगी। तो बहुत ही आसान तरीके से हम ये Zip लगाएंगे, तो आप ये मेरी Video एंड तक देखें। तो Zip Attach करने के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है कुर्ती का ही। ये लगभग मैंने तीन इंच चौड़ा लिया था, जिसको मैंने आधा आधा इंच फोल्ड कर लिया है और इस पे मैंने पेस्टिंग भी लगा ली है। तो कुर्ती की बैक साइड को हम इस तरीके से खोल लेंगे और इसकी सीधी साइड पे हमें ये वाला फैब्रिक रख के स्टिच करना है। आपने जितनी भी लंबी Zip लगानी है आप उसको मार्क कर लीजिए। तो मैंने अपनी कुर्ती की बैक साइड पे लगभग ग्यारह इंच तक Zip Attach करनी है, तो मैं ग्यारह इंच को ऐसे मार्क कर लूंगी यहाँ तक। तो ये ग्यारह इंच तक हमने इसको मार्क कर लिया है और अब हम अपना नेक एरिया भी मार्क कर लेंगे, जितना भी हमारा नेक डीप आना है। तो मैंने लगभग तीन इंच डीप रखना है नेक, तो मैं यहाँ से भी इसको मार्क कर लूंगी। तो नेक वाली मार्किंग से हम एक इंच ऊपर रखेंगे पट्टी को इस तरीके से, बिल्कुल इसके सेंटर में। और सेंटर से आधा पैर इधर और आधा पैर इस तरफ, दोनों तरफ हम आधा आधा पैर छोड़ के सिलाई लगा देंगे। तो बस यहीं तक आनी है हमारी सिलाई। ग्यारह इंच वाला मार्क आ गया है हमारा और अब हम यहाँ से सिलाई को घुमा देंगे इस तरीके से। और अब हम सेंटर से आधा पैर इधर सिलाई लगा देंगे ऊपर तक। तो ये देखिए, एक पैर की सिलाई हमारी लग चुकी है, सेंटर से आधा पैर इधर और आधा पैर इस, इस तरफ। और अब हम इसको सेंटर से कट कर देंगे। आप ध्यान से कट करें ताकि आपकी दोनों तरफ की सिलाइयां ना कटें। तो यहाँ हम हल्के हल्के कट लगा देंगे और अब हम इसको पलट देंगे इस तरह से। अंदर की तरफ हमें इसको पलट देना है। तो ये कट हमने पलट लिया है अंदर की तरफ और अब हम इसको ऐसे खोल लेंगे। तो ये हमारी Zip है, इसको मैंने खोल लिया है और ये इसकी सीधी साइड है। और अब हम क्या करेंगे, इसको हमने जब स्टिच करना है तो इसको उल्टा कर लेंगे ऐसे, और इस तरीके से हम इसको खोल लेंगे और ऐसे रखेंगे Zip को इसके ऊपर। ये जो Zip वाली किनारी है ना, ठीक इसी सिलाई के ऊपर आनी चाहिए हमारी। जो हमने ये खोला है ना, इसके जॉइंट पे हमारी ये Zip वाली साइड आनी चाहिए इसकी किनारी। और अब हम यहाँ बिल्कुल इसकी किनारी पे सिलाई लगा देंगे।
तो ये कट तक हमने सिलाई लगा ली है, हम थोड़ी नीचे तक सिलाई लगा लेंगे उसी फैब्रिक के ऊपर। और अब हम इसको घुमा देंगे दूसरी साइड की तरफ और अब हम इसको बैक साइड की तरफ ले जाएंगे ऐसे। तो ये बैक साइड आ गई है कुर्ती की। और अब हम जिप को थोड़ा बंद कर देंगे ये कट तक, कट के आधा इंच नीचे तक ही रखेंगे। और अब हम इस साइड पे जिप को स्टिच करेंगे, तो ऐसे ही इसको खोलते हुए सीधी साइड की तरफ। और अब हम जिप को इसके ऊपर ही रखते हुए स्टिच करेंगे ऐसे, चाहे आप इस तरीके से कर लीजिए। तो ऐसे अब हम ये वाली साइड को नीचे से ही स्टिच करेंगे और उसी सिलाई के ऊपर जिप को रखते हुए और किनारे पे इसके सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे इस साइड भी हमने सिलाई लगा ली है जिप के किनारे किनारे। और अब हम इस कुंडे को ऊपर की तरफ लेके आएंगे, तो ये हम सीधी साइड की तरफ से लेके आएंगे। और अब हम धीरे धीरे से इसको ऊपर की तरफ लेके आएंगे। तो ये ऊपर की तरफ आ गई है और अब हमने यहाँ से भी सिलाई को पक्का कर देना है। तो ये जिप ऊपर आ गई है और अब हमने यहाँ से सिलाई लगा देनी है। ये वाले फैब्रिक के साथ ही हम सिलाई लगाएंगे, कुर्ती वाला फैब्रिक नहीं आना चाहिए। तो इस वाले फैब्रिक के साथ हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा दी है जिप को इस फैब्रिक के साथ अटैच करते हुए। और अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा जिप को कट कर देंगे और ये वाले फैब्रिक को थोड़ा जिप से लंबा ही कट करेंगे। तो ये इसीलिए लंबा छोड़ा है ताकि ये वाले किनारे को हम इससे कवर कर दें ऐसे और ये चुभे ना। और यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे ही यहाँ से भी हमने इसको फोल्ड कर लिया है और अब हम इसको सीधा करते हैं। तो ये देखिए ये जिप हमारी लग गई है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो अब हमने इसका नेक पलटना है। नेक हम इसका और एक पट्टी के साथ पलटेंगे, तो उसके लिए हम जिप को खोल लेंगे और नेक कट करेंगे। तो यहाँ से हम नेक साढ़े पांच इंच ब्रॉड लेंगे। तो साढ़े पांच इंच हमने नेक ब्रॉड लिया है और यहाँ से डीप हम तीन इंच लेंगे। और अब हम यहाँ से इसको गुलाई दे देंगे। ये देखिए नेक की शेप हमने दे ली है। और अब हम इसको अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे।
तो नेक हमारा कट चुका है और अब हम कुर्ती को खोल लेंगे। तो नेक को पलटने के लिए ये मैंने और एक पट्टी ली है, लगभग एक इंच चौड़ी है ये। और अब हम पट्टी को इस तरीके से नेक के ऊपर रखेंगे। कुर्ती की सीधी साइड और पट्टी को ऐसे इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और नेक के साथ साथ यहाँ आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये जिप वाली साइड को हम ऐसे खोल लेंगे और इसके साथ ही और ये पट्टी को ऐसे स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं और फिर हम और ये पट्टी को अंदर की तरफ पलट देंगे। और यहाँ से और ये पट्टी को ऐसे फोल्ड करते हुए ऐसे, या तो आप तुरपाई करवा सकते हो, अगर आप तुरपाई नहीं करवाना चाहते तो आप यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे रफ स्टिच कर रही हूँ तुरपाई के लिए। तो एक्स्ट्रा पट्टी को हम यहाँ से कट कर लेंगे ऐसे। तो इसको अंदर की तरफ हम ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे पट्टी को ऐसे फिर फोल्ड करेंगे हम नीचे की तरफ ऐसे। तो रफ स्टिच हमारी लग चुकी है। ऊपर से भी हम एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे। तो एक नेक हमारा इस साइड का पलटा गया है, इस साइड का नेक भी हम ऐसे ही पलट लेंगे और एक पट्टी के साथ। तो इस साइड का भी नेक पलट के और इसको तुरपाई करा के मैं अभी आपको दिखाती हूँ।
तो रेडी होने के बाद हमारी ये कुर्ती ऐसे आ जाएगी। तो अगर आपको मेरा ये zip lagane ka tarika और वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.